Hi friends, this is Bibhudatta from sahootechnoguide. आज के ये वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ आप आपका DSLR या एक्शन कैमरा को आपका Laptop में कैसे कनेक्ट करेंगे और लाइव वीडियो वगैरह में कैसे यूज करेंगे। अगर ये वीडियो आप हमारा चैनल में पहली बार देख रहे हैं तो नीचे आपको एक सब्सक्राइब बटन मिलेगा, वहां पे क्लिक करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बाजू में आपको एक बेल आइकन मिलेगा, वहां पे क्लिक करते हैं तो हमारे चैनल का लेटेस्ट अपडेट आपको मिल जाएगा। So friend, let's get started. तो फ्रेंड्स, अगर आपको YouTube Live करना है या फेसबुक में लाइव में आना है तो आप आपका कैमरा को भी यूज कर सकते हैं। जैसे नॉर्मली हम फोन का कैमरा यूज करते हैं, बट आप DSLR या एक्शन कैमरा को भी ये प्रोसेस के थ्रू में आपका लाइव वीडियो में यूज कर सकते हैं। तो ये प्रोसेस बहुत ही सिंपल है। इसके लिए आपको कैमरा का जरूरत पड़ेगा, Laptop का जरूरत पड़ेगा, उसके साथ साथ आपको एक capturecard का भी जरूरत पड़ेगा और कुछ कनेक्टर एंड केबल का जरूरत पड़ेगा। जैसे कि अगर आप अच्छा क्वालिटी का capturecard लेते हैं तो आपको वीडियो रिजोल्यूशन जो है वो भी अच्छा मिलेगा। तो पहले मैं कुछ capturecard का अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू का वीडियो बना चुका हूँ। अगर वो वीडियो आपको देखना है तो स्क्रीन में एक आई बटन आ रहा है, वहां पे क्लिक करके वो वीडियो आप देख सकते हैं या डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक जो है मिल जाएगा। अगर आप capturecard कॉम्बो लेते हैं तो उसके अंदर आपको केबल एंड कनेक्टर वगैरह इंक्लूडिंग मिल जाता है। तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में कुछ capturecard एंड कुछ capturecard कॉम्बो का लिंक दिया हूं, वहां से जाके भी आप चेक कर सकते हैं। तो चलिए Laptop स्क्रीन के पास। तो फ्रेंड्स, मैं पहले आपको बताऊंगा आप आपका एक्शन कैमरा को कैसे कनेक्ट करेंगे, उसके बाद DSLR को कैसे कनेक्ट करेंगे एंड सेकेंड फेज में मैं आपको बताऊंगा अगर आप ये कैमरा को कनेक्ट करते हैं तो Facebook Live या YouTube Live आप कैसे करेंगे। तो यहाँ पे हम ये एक्शन कैमरा को कनेक्ट करेंगे, जिसे मैं यहाँ पे आपको क्लोज लुक दिखा देता हूँ कैमरा का। तो ये जगह में आप देख सकते हैं यहाँ पे HDMI का माइक्रो पोर्ट है और यहाँ पे SD कार्ड का पोर्ट है और ये माइक्रो USB का पोर्ट है। तो यहाँ पे हमको एक ऐसा कनेक्टर चाहिए जिसमें HDMI to HDMI micro pin रहना चाहिए। एंड सेकेंड, यहाँ पे हम oxlaw ब्रांड का capturecard यूज करेंगे। एंड थर्ड, एक HDMI cable का आपको जरूरत पड़ेगा। तो नेक्स्ट यहाँ पे हमको एक कनेक्टर का जरूरत पड़ेगा, जिसे आप देख सकते हैं यहाँ पे HDMI का फीमेल पोर्ट है और दो साइड में दो पिन दिया गया है, मीन्स ये HDMI micro है एंड ये HDMI mini है। जैसे कि मैक्सिमम DSLR हुआ या कैमकॉर्डर वगैरह में आपको HDMI का मिनी पोर्ट मिलेगा, तो ये पिन वहाँ पे लगेगा। और कुछ हमारा एक्शन कैमरा रहता है या छोटा साइज का कैमरा रहता है तो उसमें HDMI का माइक्रो पोर्ट रहता है, तो यहाँ पे हम ये माइक्रो पिन में उसको लगाएंगे। और नेक्स्ट यहाँ पे और एक अडॉप्टर का जरूरत है। अगर आप मैकबुक वगैरह यूज करते हैं तो यहाँ पे थंडरबोल्ट का पोर्ट रहता है, तो उसको डायरेक्ट आप USB लगा नहीं सकते, तो उसके लिए आप कोई भी एक USB to USB-C type का आपको OTG adapter लेना पड़ेगा। तो मैं पहले आपको कनेक्शन बता देता हूँ। जैसे कि सिंपल आप अगर मैक यूज कर रहे हैं तो डायरेक्ट आपको यहाँ पे अडॉप्टर लगाना पड़ेगा USB के लिए।
अगर आप विंडोज़ Laptop यूज़ कर रहे हैं तो आपका Laptop में जो यूएसबी 3 का पोर्ट रहेगा उसमें आपको ये यूएसबी लगाना है। जैसे कि ये capturecard का दो साइड दो एंड रहता है, एक रहता है उसका इनपुट जो कि एचडीएमआई है और जो आउटपुट है वो यूएसबी है। तो यूएसबी 3 पिन को यहाँ पे हम लगा देते हैं। तो यहाँ पे ये कनेक्ट हो गया। अभी हमको ये जगह में हमारा एचडीएमआई केबल को कनेक्ट करना है जो कि काफ़ी सिंपल है। आप एचडीएमआई केबल को ये जगह में लगा दीजिए। तो इतना कनेक्शन हमारा हो गया। और एचडीएमआई का जो दूसरा एंड रहता है उसको आपको ये कनेक्टर में यूज़ करना पड़ेगा। तो कनेक्टर में हम यहाँ पे लगा दिए। तो आपका कैमरा के अकॉर्डिंग आप यहाँ पे मिनी एचडीएमआई का यूज़ कर सकते हैं या माइक्रो को यूज़ कर सकते हैं। जैसे हम पहले हमारा एक्शन कैमरा से हम लाइव करेंगे तो एक्शन कैमरा के लिए यहाँ पे मैं ये जो माइक्रो पिन है इसको ये जगह में लगा देता हूँ। तो अभी हमारा ये जो कनेक्शन है ये कंप्लीट हो गया। तो अभी हम Laptop स्क्रीन के पास जाते हैं। तो यहाँ पे आपको एक सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना पड़ेगा जो कि ओबीएस सॉफ्टवेयर है, ओपन ब्रॉडकास्टर सॉफ्टवेयर। तो ये ओबीएस का ऑफिशियल वेबसाइट है जो कि ओपन ब्रॉडकास्टर सॉफ्टवेयर है। तो ये आपको तीनों प्लेटफॉर्म में मिलता है, विंडोज के लिए, मैक के लिए एंड लाइनक्स के लिए। अगर आपके पास विंडोज पीसी या Laptop है तो आप यहाँ पे क्लिक करके वो सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर मैक है तो यहाँ पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं, या अगर आपके पास लाइनक्स सिस्टम है तो यहाँ पे क्लिक करके वो सॉफ्टवेयर को आपको डाउनलोड करना है। तो ये सॉफ्टवेयर को मैं ऑलरेडी इंस्टॉल कर चुका हूँ, तो यहाँ से मैं इसको ओपन कर देता हूँ। तो जैसे ही ये ओपन होगा इंटरफेस कुछ देखने के लिए आपको ऐसे मिलेगा। तो यहाँ पे ये सॉफ्टवेयर का डिटेल्स आप देख सकते हैं। आपको यहाँ पे एक सीन मिलता है, ये एक सेक्शन है और सेकंड सेक्शन जो है ये सोर्सेस है एंड थर्ड सेक्शन जो है ये ऑडियो मिक्सचर है। तो पहले आपको यहाँ पे एक सीन क्रिएट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप कुछ भी नाम दे सकते हैं। मैं जैसे यहाँ पे डबल बी कर देता हूँ, ओके, या डिफॉल्ट नाम भी आप रख सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है आपको। सेकंड आपको सोर्सेस में जाना है तो यहाँ पे प्लस में जाना है। तो हमको ये कैमरा का ऑडियो एंड वीडियो ये दोनों को ऐड करना है। तो पहले हम इसका वीडियो कैप्चर डिवाइस को ऐड करते हैं। तो आपको सिंपल यहाँ पे ओके कर देना है और यहाँ पे डिवाइस में आपको सिलेक्ट करना है यूएसबी 3 कैप्चर, उसके बाद ओके कर देना है। तो यहाँ पे स्क्रीन को फुल कर देता हूँ। तो अभी हमारा कैमरा जो है ये ऑन नहीं है, इसीलिए ये ब्लैंक आ रहा है। जैसे ही मैं इसको ऑन कर दूंगा तो ये चालू हो जाएगा। जैसे मैं यहाँ पे इसको ऑन कर देता हूँ तो जैसे ही कैमरा ऑन हो जाएगा आपको स्क्रीन में इसका लाइव जो वीडियो है ये दिख जाएगा। जैसे आप देख सकते हैं अभी यहाँ पे शो कर दिया। तो ये आ गया इसका वीडियो। अभी ऑडियो हम ऐड करते हैं तो प्लस में जाना है आपको, ऑडियो इनपुट कैप्चर में जाना है, उसके बाद ओके कर देना है। ओके कर देंगे तो यहाँ पे डिवाइस पूछ रहा है, तो यहाँ पे यूएसबी 3 कैप्चर आपको सिलेक्ट कर देना है, उसके बाद ओके कर देना है।
तो ओके कर देने के बाद अभी आपका ऑडियो एंड वीडियो ये दोनों यहाँ पे ऐड हो गया। तो नेक्स्ट टाइम में आपको ऑडियो मिक्सचर में जाना है और यहाँ पे उसका सेटिंग का सिंबल रहता है, वहां पे क्लिक करना है, एडवांस ऑडियो प्रॉपर्टीज में जाना है। तो ये जगह में मॉनिटर ऑफ है, इसको मॉनिटर एंड आउटपुट कर देना है, उसके बाद क्लोज कर देना है। तो इतना रहता है इसका सेटिंग। जैसे अभी हम एक्शन कैमरा को कनेक्ट किए हैं तो ये इसका ऑडियो एंड वीडियो ये दोनों आ गया है। जैसे मैं यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं मूव कर रहा हूँ तो ये स्क्रीन जो है ये मूव हो रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डिले टोटल नहीं है। अगर मैं यहाँ पे ये सीन में भी कैमरा को मूवमेंट कर रहा हूँ, जैसे कि ये एक्शन कैमरा है तो यहाँ पे इमेज स्टेबलाइजेशन ज्यादा है, इसीलिए आपको कैमरा में ऐसे दिख रहा है, बट यहाँ पे डिले टोटल जीरो के बराबर है। तो ये हो गया हमारा एक्शन कैमरा का। सेम मैं अभी आपको DSLR कैसे कनेक्ट होता है वो भी दिखाता हूँ। तो सेम अभी हम ये DSLR को कनेक्ट करेंगे हमारा Laptop में। जैसे सिंपल अगर आपको आपका DSLR को कनेक्ट करना है तो सिंपल यहाँ से इसको रिमूव कर दीजिए। अभी ये एक्शन कैमरा को हम बाजू में रख देते हैं। तो सेम जैसे मैं आपको बताया था, यहाँ पे HDMI का एक मिनी पोर्ट है और एक माइक्रो पोर्ट है। तो ये जो DSLR है इसमें आपको HDMI का मिनी पोर्ट मिल जाता है। तो मैक्सिमम DSLR अगर आप देखेंगे तो वहां पे HDMI का मिनी पोर्ट जो है वो आपको मिल जाएगा। तो सिंपल यहाँ पे आपको मिनी पोर्ट कनेक्ट कर देना है। और जैसे मैं आपको बताया था यहाँ पे प्रोसेस सेम रहता है। अगर आप कोई भी कैमरा लगाते हैं तो आपको वीडियो कैप्चर डिवाइस जो है इसको ऐड करना है एंड ऑडियो इनपुट कैप्चर ये दोनों को ऐड करना है। तो जैसे मैं एक्शन कैमरा में दिखाया था सेम टू सेम ये दोनों को आपको ऐड कर देना है। तो जैसे ही आप ये दोनों को ऐड कर देंगे, आप कोई भी कैमरा चेंज करते हैं तो भी उसका ऑडियो एंड वीडियो आपको आपका Laptop में मिल जाएगा। जैसे यहाँ पे मैं वीडियो मोड में चेंज कर देता हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे वीडियो मोड में भी यहाँ पे आ गया है। और मैं जैसे ही कैमरा को मूव कर रहा हूँ तो ये जगह में पिक्चर भी मूव हो रहा है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं आपको पिक्चर में कोई भी डिले नहीं मिलेगा। तो ये हो गया सेम प्रोसेस। अभी मैं आपको बताता हूं आप लाइव कैसे करेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा कैमरा यहाँ पे ऐड हो गया, मींस कैमरा का ऑडियो एंड वीडियो ये दोनों ऐड हो गया। अगर आपका DSLR या कैमकॉर्डर में माइक्रोफोन का प्रोविजन है तो एक्सटर्नल माइक वगैरह भी आप इसमें लगा सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इसको ऑन कर देता हूँ, मीन्स ये रिकॉर्डिंग मोड में अभी लाइव है। तो ये अभी रिकॉर्डिंग कर रहा है, जैसे यहाँ से सिंबल आप देख सकते हैं। तो जब भी आप लाइव करेंगे तो पहले आपको ये सॉफ्टवेयर में सेटिंग में जाना है, तो यहाँ पे स्ट्रीम में जाना है। स्ट्रीम में यहाँ पे एक स्ट्रीम की रहता है जो कि आपको फेसबुक एंड यूट्यूब ये दोनों में मिल जाएगा। तो आपको स्ट्रीम की लाके यहाँ पे पेस्ट कर देना है। जैसे यहाँ पे सर्विस जो है फेसबुक मिलता है आपको, यूट्यूब मिलता है, तो बहुत सारे है, ट्विटर है, बहुत सारे है यहाँ पे। जैसे यूट्यूब में लाइव करना है तो यूट्यूब सिलेक्ट कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे जस्ट स्ट्रीम की जो है यहाँ पे पेस्ट कर देना है। स्ट्रीम की आपको आपका क्रिएटिव स्टूडियो के अंदर मिल जाता है। अगर आपको Facebook Live करना है तो उसको भी आप कर सकते हैं। तो Facebook Live के लिए भी आपको यहाँ पे स्ट्रीम की ऐड करना पड़ेगा। तो आप जैसे ही स्ट्रीम की यहाँ पे ऐड कर देंगे, फेसबुक का हुआ या यूट्यूब का हुआ, उसके बाद आपको सेम यहाँ पे ओके कर देना है। तो उसके बाद आपको यहाँ पे स्टार्ट स्ट्रीमिंग में आना है और इसको क्लिक कर देना है। जैसे कि अभी हमारा ये जो स्ट्रीम की है ये रॉन्ग है, इसीलिए यहाँ पे कुछ शो नहीं कर रहा है। तो यहाँ पे जैसे ही आप स्टार्ट स्ट्रीमिंग कर देंगे तो आपका YouTube Live में अगर आप क्रिएटिव स्टूडियो के अंदर है तो वहां पे भी ये ऑटोमेटिक लाइव हो जाता है। तो ये कैमरा के थ्रू में आप जो भी लाइव करना है आपको कर सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ पे जब आपको लाइव स्ट्रीमिंग को स्टॉप करना है तो ये स्टार्ट होने के बाद यहाँ पे स्टॉप का ऑप्शन आता है, तो स्टॉप कर देंगे तो ये स्टॉप भी हो जाता है। तो ये प्रोसेस में आपके पास अगर कोई भी एक्शन कैमरा है, DSLR है या कैमकॉर्डर है तो उसको लाइव वीडियो के लिए यूज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये प्रोसेस के थ्रू में आप आपका DSLR या कोई भी अगर आपके पास एक्शन कैमरा है तो उसको आपका Laptop में कनेक्ट कर सकते हैं और लाइव वीडियो वगैरह बना सकते हैं। जैसे पहले हम नॉर्मली हमारा Laptop का कैमरा में कोई भी लाइव वीडियो बनाते थे तो वहां पे रिजोल्यूशन जो है इतना अच्छा आता नहीं, बट अगर आप आपका DSLR या एक्शन कैमरा वगैरह को लाइव वीडियो में यूज करेंगे तो वहां पे रिजोल्यूशन भी बहुत आपको अच्छा मिलेगा। तो ये प्रोसेस रिलेटेड अगर आपका कुछ भी क्यूरी है या आपको कुछ भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे पूछ सकते हैं, मैं जल्दी ही उसका आंसर आपको दे दूंगा। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए काफी हेल्पफुल रहा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। अभी आप हमको इंस्टाग्राम एंड ट्विटर में फॉलो कर सकते हैं और हमारा फेसबुक का पेज जो है उसको लाइक भी कर सकते हैं। अगर अभी तक आपने हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लीजिए, क्योंकि इस टाइप का वीडियो मैं रोज लेके आता हूँ। तब तक हमारा चैनल देखते रहिए sahoo technoguide. आपका दिन शुभ हो।